Good morning students. Now after introduction, now we'll see line by line explanation, okay? बाद्य एंत्रों की अनुकी दुनिया डोल की आवाज सुनते ही पैर तिरकने लगते हैं और मन कुशी से जूम उठता है So, डोल अंदा इंगे उर्तरवास्टित कर लिया अजदा डोल Drums, okay? डोल की आवाज आंदा सौंद के टोने रमा लेकसला ताना डैंसा अगारना क्यों We will start to dance और मन, आंदा माइन वन्दा, माइन और हाट विल भी वेरी हापी मन कुशी से जूम उठता है कुशी से जूम उठता है और दिंगे मुहावरा It's idioms, which means feeling very happy प्रस्न होना फ्लीम हो या कार्टून फ्लीम हो या कार्टून Even if it is फ्लीम और कार्टून If it is a फुट्स या त्योहार फंक्षन आरकटू इन फेस्टिवल आरकटू देश या विदेश It's in इतिने कंट्री और अब्राद आरकटू So, Sangeet अपना विशेश महत्वर रखता है So, music Have an important place Special place इरक So, when hearing the sound of the drums We will automatically Our leg starts to dance And we will feel very happy Whether it's फ्लीम और कार्टून Whether it's a function or the festival Whether we are in India or abroad The Sangeet has His own special place Its importance is there शेहनाई की मदुर्द्वनी शेहनाई की मदुर्द्वनी शेहनाई is clarinate नादस्वरम की मदुर्द्वनी दूर से ही बता देती है कि विवाव उत्सब शुरू हुआ हो चुका है विवाव उत्सब में Marriage function has been started Within अवसरों पर Within अवसरों पर बिन बिन वाद्य एंत्रों बजाया जाते हैं विविन ना different kinds of situation ले different different आन musical instruments are played जो मंगल की सूचना देती है मंगल means prosperous thing is going to happen अबडी इन्ड़दर अमिल की intimate पननद सूचना देती है means it intimates that तबले की थाप तबलाव एबड़ी रमब वासिपों how we will play that the beat पनिलिया and the beating अधा हिंदील थाप देकर sitar कीदू sitar ओड़स sound shahana कीदू clarinet ओडस sound हमें कुशियों की एक अनोखी दुनिया मी ले जातिया so all these sounds of this musical instruments will take us to a unique world happiness ओड़़ उड़़ unique world it is taking us so different आन ओड़़ world कुल्ला अमले इंदे music वंदे कुंड़ पोगो बारत में संगीत के शेत्र में अनेक प्रका के वाध्य अंत्रों का विकास हुआ है so इंदिया ले in the field of musical we have developed many different musical instruments we are playing many different musical instruments ये वाध्य अंत्र अलग अलग तरह से बज़ाय जाते है so not all the instruments has to be played in the same way right different different instruments are played in different ways तबला डोलक drums इंद तबला वों डोलकों जैसे वाध्य अंत्र को ताप देक्कर बज़ाय जाते है ताप ना अडची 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 दां अधवंद वासिके वेपोणों लेह वासिपों तो बांसूरी शेहनाय को फूक से बांसूरी ना फूलांगुळल शेहनाय नाधसूरत अब्री रमब हाउवी इस प्लेट सितार संतूर आधी को तारो में कमपन उत्पन करके बज़ाय जाता है सितार अंसंतूर वंद रमब स्ट्रिंग्स लंद वंद वाइब्रेशन कोंड़ों अधल दारमब साउंड कोंड़ोरों इलिया अंद साउंड मोनमादां वी आ प्लेइंगेट संगीत में वाद्य एंत्रों का महतवपूर्न स्थान है music instrument has an important place महतवपूर्न में is important स्थान में is place सुरों को ताल देने के लिए अधको रिदम कुड़ करते के तरा तरा के वाद्य एंत्रों का प्रयोग किया जाता है ना यूस पने तुपांगे understood यहां हम कुछ प्रमुख यहां ना इन्द बुख ले इन्द लेसन ले we will see some important musical instrument पाते we will get the information यहां हम कुछ प्रमुख वाद्य एंत्रों की जानकारी प्राप्त करेंगे प्राप्त करना में is we will get it okay first we will see is tabla tabla ताप देकर बजाय जाने वाले वाद्य एंत्रों में tabla सबसे लोकप्रिय वाद्य एंत्र है so beat पने वासी करदल उम्बवे यहलारकों पुड़िचे people loved instrument is tabla इसका प्रयोक शास्त्रिय संगीत से लेकर शास्त्रिय संगीत ना classical music इससे लेकर classical music पाश्चात्य संगीत ना western music तक में किया जाता है so it is used both in western and classical music शास्त्रिय संगीत में classical music पाश्चात्य संगीत में western music यह उत्तर भारत में अधिक प्रचलित है so in the tabla वन्द इंगरुंबवे famous North India उत्तर भारत में नौर्थ इंडिया प्रचलित में famous संगीत में दो तबलों का प्रयोग किया जाता है so in the music वरत करें रेंड तबला यूस्पन अंगलिया using two tablas there बाय हात में बजाय जाने वाला बाय हात ना left hand बजाय जाने वाला यह उत्तर आकार में बड़ा होता है यह एण बड़ा यह उत्तर आकार यूस्पन बड़ा इसे बाया कहा जाता है इसे बाया ना वहे इसे left hand left hand ले उसपन रास पनदा पिरिय जैसलर कता बड़ा दा बाया दाय हात से बजाय जाने वाले एंतर को दाया कहता है कहा जात है दाया हात ना right side बायां तबला मिट्टी या दातू से और दायां तबला लक्डी से बना होता है तबले को बजाते समय हाथ की उंगलियों हतेली और कलाई का प्रयोग किया जाता है जाकिर उजेन पंडित अनिंदो चैटरजी, हुस्ताच सुकुविंदर सिंह नामदारी, पंडित अनोखे लाल मिश्रा ने तबला बादन में काफी शोहरत आसिल की है शोहरत ना फेम, हासिल ना, they have attained it okay, so these people have attained much fame, enough fame in the field of playing the tabla I repeat the persons over again okay, जाकिर उजेन, पंडित अनिंदो चैटरजी, उस्ताच सुकुविंदर सिंह नामदारी, पंडित अनोखे लाल मिश्रा okay, so we understood the how the structure of the tabla is, what is left tabla, what is right tabla, what are the parts of the hands are used to play the tabla and who are the famous person and what are the metals or what is the material used to make the left and right and in which Sangeet music it is used so this you have to recall okay, and also read the spellings along with it, when you are reading wide open, you will not make many mistakes next we will see is Bansuri, Bansuri means flute okay, Bansuri means melodious सूरी ला मिन्स मेलोडियस, okay. बान्सूरी लक्री की बनी होती है, बान्सूरी इसमेड अपफ उड, जिसमें छेद के पार हवा के प्रवाव, चेद के पार ना, on the holes बर्या, across, across the holes, the air movement, हवा के प्रवाव ना, air movement, प्रवाव मेंस, movement of the air, this makes the sound, okay, so, बांसुरी लकडी की बनी होती है, जिसमें छेद के पार हवा की प्रवाव से द्वनी उत्पन होती है, so, sound is produced when the air moves across the holes, करीब पैंतीस से चालीस हजार साल पहले की कई बांसुरियां जर्मेनी के स्वाबियन अलब शेत्र में पाई गई है, so, करीब ना, नियर्बाई 35 to 40,000 years before लेरके फ्लूट सेलामे, जर्मेनी लेरके स्वाबियन अलब शेत्र अंद प्लेसले कंड़ पुर्चिरिकांगे, इरके, okay, it's there, old, that's old, old ages for बांसुरी, अवले old पडेस अंद बांसुरी, इन बांसुरीयों, बांसुरीयों से अनुमान लग जा सकते, so, what we can guess from this, flutes are that, की युरोप में एक एक विक्कसित संगीत, so, युरोप ले वन्दु, ओर डेवलप्ड music, इरिंद रुकला, इलिया, अंद ओर tradition follow पने इरुकांगे, so, what we can assume from this old, उवले old इरुकर, ओर flutes वेच्चिर अंब, एन्ना, what, we can come to end conclusion, that, in Europe, ओर डेवलप्ड, ओर लावे, डेवलप्ड आन ओर music academy, इरिंद रुकुनो, इलिया, परंपरा, आधुनीम, okay, where I left here, okay, इन पांसुरियों किसे अनुमान लगा जा सकता, you can guess that, की युरोप में एक विक्कसित संगीत, संगीत परंपरा, आधुनीक मानव की उपस्तितिके, प्रारंबिक काल, may be, विद्यमान्ती, so what we can guess from this is like, इप्पा आधुनीक मानम is modern human, right, but in the modern human, start आगन ओर टायम इरुकोंड, अंध अर्ली पीरिड ले रिंदे, flute वंधी यूस पने इरुकांग, अन्रथे, we can guess it out, because it's 35 to 40 thousand old flutes लामे, available in Europe, understood what the author is trying to say, okay, so modern human, start आगना पीरिड ले रिकंपोदे, बांसुरी वस यूस न्सोल्रांग, and the legacy was used there, it was present there, परंपरा मेंस, परंपरा मेंस ये लेगसी, आधुनीक मानम मेंस, modern human, उपस्तितिति न्स प्रसंस, के प्रारंपिक कालन, early period, अवरोड़ प्रेसंस लेक्ट, early period, उम्पवे, मिन्नाडी, when human was, homo sapien was formed from the monkey stage ला, अंद टायम ले सोल्रांग, प्रारंपिक काल में, बी, विद्धियमान, थी, so अप्पये, इरुंद इरुक्ग, अबडीन रांग, वही बारत में भी, so इद्धि, this is for Europe, वही अदे विश्यों, बारत में भी बांसुरी, पवरानिक महत्वर रत्ती है, बारत के प्रमुक पांसुरी वाधकों में, प्रमुक ना फेमस आन, person who plays flute आर, हरी प्रसाथ चावरसिया, पन्नालाल गोश्य और राकेश चावरसिया के नाम, उल्ले खेनिया है, उल्ले के ना नोट वर्ती, रिमाकबला इरुक्ग, इन deben, हरी चावरसिया, प्रमुक नाम, उल्ले खेनिया है, चावरसिया, भांसुरी वाधक में, ल्ल्ले खेनिया है, shahnai clarinet, शेहनाई एक कोखली नली जैसे होती है कोखली न होलो नली मिन्स ट्यूब और नारो ट्यूब मारी रुखों जिसका एक सिरा अधिक चावडा दूसरा पतला होता है एक सिरा न ओर टिप वांदू रूमबवे ब्रादा रुखों न ओर शाला ओमबवे theo रूलाई तीक ये रूमबवे तिन हमारा रुकों ये ट्रूसरा आ इस होता है एक सिरा न ओर ब्रादा शालाए ऑद जिरा घ्रिवी तिन न खा क। रोदे इमेज बिलो ओके जो आधिक ओर साहिल रूमबवें पिल बेरी ब्रोट अधर साइड भी तिन शहनाई के संक्रे सिरे इस अंद नारो पाट इरुक लिया संक्रे सिरे ले सिरे पर डायने के आका डायने ना विंग्स शेपल dhyne means wings so in that narrow part le we can say see like wings in the shape of wings 1 cm लंबी 2 पत्या 1 cm लेंग्थ ले 2 leaves will be there पत्या में इन स्टिप्स रुको okay पत्या लगी होती है so उस्तार बिस्मिल्ला खां so you have to remember this name उस्तार बिस्मिल्ला कां की शहनाई की द्वनी कानों में पढ़ते ही आनंद की अनुबूती होती है so यारोड साउंड और वासिकर साउंड केटरों अमल करूंबवे संदोश मागद उस्तार बिस्मिल्ला कां की शहनाई की द्वनी आदल वासिकर नादसुर वासिकर साउंड नांब कादल पट्ट ओडने we will feel the happiness आनंद की अनुबूती अनुबूती आनंद मेंस happiness अनुबूती ना फील पन्रद होती है वे विष्व के सर्वसेष्ट सहन शहनाई वादक माने जाद all over the world is the best person वे वरदान सूदां हो is that person? उस्तात बिस्मिल्ला कां okay this is the person शहनाई I will show the image later this is the narrow part okay and the broad part is not visible I will show image later नेक्स्ट विल टॉक पोर्ट सितार तारों में कमपन पैदा करके बजाय जाने वाले एंत्रों में सितार सबसे लोक प्रिय वाद्य एंत्र है तारो मिन्स strings लो, wires लो, Vibrate start पन विच्चु, वासिकर यंत्रता, यंत्रत्ले रुम्बवे पुडिच्चथु, यल्लारकों people लवड वंदु सित्तार दा, ये सोगन की लक्डी और कद्धूसे बना होते, सोगन की लक्डी, सोगनन टी कूटले, एंड पम्कीन एच्ची इसे बजाते समय, इद वासिकर बूदु, उंगली के में महराप्त पहनकर, और कैल नेटिल मारी पोट्टु पांग, so that we can press the wires comfortably, और soft fit मारी, और कैल फिंगर पोट्टु पांग, so that the strings doesn't cut the fingers also, and the vibrator also will be very minute vibration नड़कों, okay, it will be like, and the sound नाला केकों, so महराप्त पहनकर, इसके थारों को, जन्कृत किया जाता है, जन्कृत नान्द राइमिंग साउंड, और रिंगिंग साउंड कोंडु अरा मुरियों, okay, कैले, कैले, fingers लिडार्क ला सेर्दोड, और महराप्त पहनकर, और चिन्द द इसका प्रयोग भी शास्त्रे तता अन्य तरा के संगीत में किया जाता है, so even in it is used in the classical and many other types of music, music के दला यूस्पनवान गया, सितार पुरी तरफ बारत्य वाद्य एंत्र है, so सितार इस पूरली ए इंदियन musical instrument, सितार पारंबरिक वाद्य एंत्र होने के साथी, सबसे अधिक लोग प्रिया है, so सितार वंदर नो, it's not, सितार is not only just very famous, but also it is very प्रारंबरिक, it's very traditional, इसे बारत का राष्ट्य वाद्य एंत्र होने का गवर भी प्रात्य है, so it is the national, नेशन ओड़, musical instrument के सितार दा, this is the nation, नेशन ओड़, fruit केंद़, mango, flower केंद़, lotus उल्रुमो, अधे मरे इंदिया ओड़न्न, nation ओड़, musical instrument के सितार, so under proudness सितार के दा रिक, पंडित रविशंकर, उस्तात लियाकत खां, शहित परवेशकान, और पंडित उमाशंकर मिश्रा, ऐसे नाम हैं, जुनोंने सितार बादन परंपरा को लोग प्रियता की बुलंदियों तक पहुंचाया है, so these are the people, पंडित रविशंकर, उस्तात लियाकत खां, शाहित परवेशकान, पंडित उमाशंकर मिश्रा, who has taken the सितार बादन, they are the very best players of सितार, who has taken a new heights in this area, परंपरा को, this परंपरा मेंस अन्दे ट्रडेशन ना फोलो पने रिकांगे, they have taken this tradition of using the सितार, and they have touched new heights, okay, बुलंदियों is heights, लोग प्रियाता मेंस, which is people love, on the heights रहमाट इच पननाद वंदे युंग नारदा, okay, वाई सितार is more famous in India, next, the last one is संतूर, संतूर का भारत्य नाम, शट्ट तंत्रिय वीना, शट्ट तंत्रिय वीना, means it's a hundred strings, strings रिका और वीना, okay, इप़ इवरोड चित कर पत्तेंगे, बट अधा इपड़ी वासी करांगे, उर कुच्चिवे चिता मासी, they will have a small stick to play that, okay, संतूर का भारत्य नाम, शट्ट तंत्रिय वीना, यानी, सौव तारों वाली वीना था, so this is the older name, okay, जिसे बार्ध में फार्सी बाशा के प्रबाव से संतूर नाम दिया गया, so we got influenced by the फार्सी language and it was named as संतूर लेटर, ये अपने आप में एक अनोखा वाद्य इंत्र है, this is a very unique वाद्य जो एक तार का साज होने के बावजूत, so it is made up of strings, but still, लकडी की छोटी चदों से बजाया जाता, it is used, a small stick, wooden stick is used to play the instrument, ये मूव रूप से कैश्मीर का लोक वाद्य है, जिसे सूफी संगीत में इस्तेमाल किया जाता है, पहले इसका चलन केवल कैश्मीर में था, लेकिन आज ये बारत के सबसे लोग प्रियवाद्य एंत्रों में से एक है, now it is very famous all over, across the world, India, इसका प्रयोग भी शास्त्रिय संगीत से लेकर अन्य सभी प्रकार के संगीत में किया जाता है, so it is also used in classical music and also in some other different types of music also they are bringing it, Pandit Shivakumar Sharma ने इसे लोग प्रियता के शिकर तक पहुंचाने में विशेश योगदान दिया है, so who has made it very famous Pandit Shivakumar Sharma, लोग प्रियता means people loved, okay, शिकर means the peak, तक पहुंचाने में विशेश योगदान में जाता है, so योगदान means he has contributed many much thing to make it people loved, गायन के साथ जब वाद्य एंत्रों के साथ मिलता है, so along with the singers, when the musical instrument is also involved, तो शोतागन उस गीत संगीत में दूब जाते हैं, शोतागन means the listeners, दूब जाते हैं, they will dive into this musical world. बारत्य वाद्य एंत्रों ने अपनी अनोटी विशेष्टाओं के कारण देश विदेश में भी अपना विशेष्यस्तान बना लिया है, so बारत्य इंडियन इंस्ट्रुमें अलसो, because of the special, unique speciality, they have also taken a good place, special place in the India and abroad, hope you would have understood the lesson, if you still have any doubt, please comment, I will explain you back, thank you students,